आतंक से आतंकियों से भारत को सक्त नफरत ना सर्फ इसलिए क्यूंकि भारत ने बहुत सालों तक इसे सहा है इसका सामना किया है बलकि इसलिए भी क्यूंकि भारत एक शांती प्रियदेश है वो मारकाट में विश्वास नहीं करता बलकि शांती स्थापित करने में विश्वास करता है ऐसे में जो मुल्क भारत का पडोसी होकर भारत में आतंकी भीजता रहा है आतंकियों को पालता पोस्ता रहा है आतंकियों का पनहागार ब अगर पाकिस्तान भारत के साथ संबंद स्थापित करना चाहता है भारत के साथ रिष्टों को बढ़ाना चाहता है तो फिर तो पाकिस्तान को आतंकियों का पनहगार बनना बंद करना पड़ेगा अपनी इसी बात को और पुक्ता तोर पर फिर से एक बार रखा है विदेश मं विदेश मंत्री ने भारती समुदाय को संबोधित कि और इस नए भारत की शक्ती का हिसास कराया डॉक्टर एस चेशंकर ने कहा जो ताकते दशकों से भारत के खिलाफ सीमा पार आतंकवाद में शामिल है वो सब जानती है कि एक अलग भारत है जो उन्हें जवाब दे सकता है विदेश मंत्री यही नहीं रुके आगे उन्होंने ये भी कहा आज देश चीन और पाकिस्तान के और से राष्ट्रिय सुरक्षा चुनौतियों का सामना कर सकता है आप आज एक अलग भारत देख रहे हैं जो खड़े होने को तयार है ये भारत अपनी राष्ट्रिय सुरक् किया है वो सब जानती है कि ये भारत बिल्कुल अलग है और ये भारत उन्हें जवाब देगा विदेश मंत्री युगांडा के मंच से भारतिय समदाय को साथ ही साथ पूरी दुनिया को ये विश्वास दिलाते नजर आए कि ये नरेंद्र मोदी का नया भारत है जो कि पहल But we are independent India, India which is willing to stand up and India which will meet its national security challenges So, whether it is Uri or whether it is Balakub today, the forces to have indulged in cross-border terrorism against us for decades And we've now made this different India this India will give them a reply. But that is not the only border where there is a challenge. There is also a challenge on the China part. आप सब लोग जानते हैं को लास्ट three years in violation of agreements Chinese have brought large forces. Today the Indian military is deployed at very great heights in very tough conditions आपने विदेश मंतरी को और फिर देखा किस तरह से विदेश मंतरी के बयान पर लोगों ने तालिया पीटी है क्योंकि लोग विश्वास करते हैं इस नए भारत पर उन्हें भरोसा है इस नए भारत पर यकीन है कि ये भारत अपनी रक्षा के लिए सक्षम है पाकिस्तान क्या चीन क्या कोई भी बड़ी से बड़ी पावर अगर भारत के सामने आ जाएगी तो भारत का दम पीछे नहीं खीचेगा बलकि डट कर उस शक्ती का सामना करेगा ये नरेंद्र मोदी का नए भारत है जो शीश नवाना भी जानता है और छेडने वालों का सिर कलम करना भी जानता है भारत सेहन करने वाला भारत नहीं रहा भारत जैसे कुछ तैसा जवाब देने वाला भारत बन चुका है निश्चित तोर पर इस भारत पर हर देश प्रेमी को नाज है इस नए भारत ने हर राष्ट्र भक्त का सीना गर्व से चोड़ा किया है और युगांडा में राष्ट्री नियालय विज्ञान विश्विद्याले का विदेश में पहला परिसर जिंजा में स्थाबित किया गया है यहाई पर इस नए भारत को लेकर गर्वानवित में हसूस कर रहे विदेश मंत्री डॉक्सर एस जैशंकर ने भारतीय समधाय को संबोधित किया परिसर के उधगाटन समारों में भारत को मजबूच स्थिती में दिखाने वाले विदेश मंत्री ने कहा हम दोनों देशों के बीच दुपक्षिय संबंधों के एक बड़ी उपलब्धी मनाने के लिए खटा हुए है भारत का राष्ट्रिय नियालय विग्यान विश्विद्यालय योगांडा के रक्षा बलों के साथ साज्यदारी में यहां अपना परिसर स्थापित कर रहा है विदेश मन्तरी ने इस खास दिन को भारत और योगांडा के लिए गौरव का दिन बताया और साथी दुनिया में संदेश भी पहुँचाया कि कैसे भारत तब पहले से काफी अलग और बहुत अच्छी स्थिती में है आपको बता दे विदेश मन्तरी मोजांबिक की तीन दिवसीय यात्रा पर है यात्रा के दोरान उन्होंने दुपक्षिय सहियों को मजबूत करने के लिए मोजांबिक की संसत के अध्यक्ष से मुलाकात भी की तेरह अपरेल से डॉक्टर एस्टेश शंकर ने यात्रा शुरू की जो भारत के किसी भी विदेश मन्तरी की पहली यात्रा है वैसे यहां से विदेशी धर्ती से विदेश मन्तरी एस्टेश शंकर ने जो साप संदेश दिया है पागिस्तान और चीन को जिस तरह सच्छे ताया है उस पर आपका क्या कुछ कहना है अपनी राए हुमें कमेंट कर जरूर बताएं अच्छे अच्छ जरूर थे अच्छुल yapılcidos cioè सच्छे अच्छेशित की अच्छो बालपूट म सक्छेशिता दिरीद जरूर प्राहिकम इनदेंदिकरा के सिर्वी च्रूरूर प्रुट्रू क सेंटरो semble घरूर धर वालपकूट तदे भूसैंट है झालसर दो आप सब लोग जानते हैं को लाइख लोग जानते हैं को लाइख लोग जानते हैं लोग जाज लोग जानते हैं और जानते हैं announce लोग जानते हैं this is a different India which will stand up for its interest and the world will recognize that also it is also a more independent India this is an India where if we are put under pressure if countries tell us where we should buy our oil and where we should not buy our oil this is an India this is an India which will do what is in the interest of its citizens its consumers but it's also that's not the only situation we sometimes are also told you know we had fought we had joined a group called Quad now we had done some years ago in 2007 also Quad had come but at that time the countries involved in it they bent to pressure and gave up this time we are very clear if Quad is in global interest it is good for the world it is good for all of us we will do whatever is necessary so it is not just one issue this is today a different India which will take positions which will be determined by Indian national interest and that is very much you can actually see that in the personality you